हेलो फ्रेंड्स, Radha Ki Rasoi में आप सबका फिर से स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ suran sabji. सूरन को हमने छील लिया था, दो से तीन पानी में वॉश कर लिया है। फिर इसमें नमक और पानी मिलाकर सूरन को 10 से 15 मिनट के लिए भिगा के रखा था, ताकि इसमें जो खुजली होती है, गर काटता है, वो अच्छे से निकल जाए। चलिए गैस की ओर चलते हैं। कढ़ाई कढ़ाई अच्छे से गर्म होने देंगे। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे। तेल में डाल देंगे सूरन। सूरन को अच्छे से भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। दोस्तों, हमने इसमें एक आलू ऐड किया है, हमारे बच्चे को आलू पसंद है, आप स्किप कर दीजिएगा। जब तक हमारा सूरन भून रहा है तब तक हम मटेरियल देख लेते हैं। हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, जिसे रफली चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, उसे भी रफली चॉप कर लिया है। 10 से 12 लहसुन की कलियाँ हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, एक हरी मिर्च है। मिर्च आप अपने अनुसार रख सकते हैं। कुछ खड़े मसाले हैं, तेज़पात, सूखी लाल मिर्च, लौंग, दालचीनी नहीं था मेरे पास। दोस्तों, हमारा सूरन भून चुका है। अब हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दोस्तों, हमने इसमें ना ही सूरन को बॉईल किया है, ना ही हमने नींबू का यूज किया है, फिर भी हमारी सब्ज़ी जल्दी से अच्छे से पक जाती है और हमारे गैस की भी बचत हो जाती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसी कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच तेल ऐड कर देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, हम इसमें ऐड करेंगे राई और जीरा। राई और जीरा अच्छे से कड़क जाए, इसमें ऐड करेंगे सूखे खड़े मसाले। इसको भी अच्छे से भून लेंगे। इसमें ऐड करेंगे प्याज की प्यूरी जो हमने पीस के रखी है। दोस्तों, प्याज को बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा ही रखना है। प्याज को दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन का स्वाद चला जाए।
अब हम इसमें ऐड करेंगे आदू लहसुन मिर्चा का पेस्ट। इसे भी भून लेंगे अच्छी तरह से। बीच बीच में चलाते रहे ताकि हमारी कढ़ाई पकड़े नहीं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से कर लेंगे मिक्स। यहीं पे ऐड करेंगे हम टमाटर की प्यूरी। अच्छे से मसालों को दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इसमें का जो तेल है वो उभर कर आ जाए। इसमें ऐड कर देंगे सूरन जो हमने भून कर रखे थे। इसमें हम ऐड करेंगे पानी। पानी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जैसे आपको ग्रेवी पसंद हो। दोस्तों, अगर हमारा आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। ढक्कन से ढककर 15 से 20 मिनट तक इसको अच्छे से पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। दोस्तों, हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही खान इसमें हम ऐड कर देंगे चाट मसाले, इससे टेस्ट अच्छा आता है। हरे धनिया के पत्ते डाल देंगे। दोस्तों, हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो।